सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। सियासत जब जरूरत हो नया रिश्ता बनाती है, कोई कितना मुखालिफ हो उसे अपना बनाती है, ऐसा पंजाब में देखने को मिल रहा है। सर, तीन सिटिंग एमएलए BJP में चले गए हैं पंजाब के, क्या मैसेज है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि जो रिजेक्ट हो गए, जिनको पता है कि उनकी टिकट काटी जानी है, और मैं समझता हूँ कि ये आया राम गया राम की राजनीति है। और मैं, मुझे लगता है कि जो स्टेबल लोग होते हैं, जो Congress के लोग हैं, वो Congress में ही रहेंगे, और जिनको ये लगता है कि उनकी टिकटें काटी जाएंगी, जो हार जाएंगे, वो दूसरा सहारा ढूंढते फिरते हैं। इससे Congress पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
BJP ये कहती है बहुत सारे लोग आने को तैयार हैं अभी।
अरे भैया, मुझे नहीं लगता कि BJP के पास कोई जाने के लिए तैयार है। मैंने आपको कहा कि वो कैप्टन अमरिंदर सिंह वहां गए हैं। ये कैप्टन अमरिंदर सिंह के दो चार पांच साथी हैं जो उनके साथ, अ, हर काम में रहे हैं और उनका साथ देते रहे हैं, वही लोग गए हैं। और मैं समझता हूं कि कैप्टन अमरिंदर सिंह पहले भी अकाली दल में जा चुके हैं, फिर Congress में आए हैं, फिर अब BJP में चले गए, चले गए हैं। जैसे आपने कहा ना कि जब भी जी चाहे नई दुनिया बसा लेते हैं लोग, एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग। इनका क्या है, Congress का एक चेहरा है, वो सीधा सा, जिसे आप डॉक्टर rajkumar verka कहते हो, सीधा चेहरा ना Congress का, ये डुप्लीकेट नहीं है। तो ये मक-, नकाब नहीं पहनता, और ये नकाब पहनने वाले लोग इधर उधर भागते हैं।
ये महागठबंधन जो हो रहा है, आपको लग रहा है ऊपर से किसानों ने पार्टी बना ली है, Congress के लिए मुश्किल होने वाली है क्या?
Congress के लिए कोई मुश्किल नहीं मेरे भाई। मैं आपको बताऊं, ये वोटें वही है जो अकाली दल में जानी थी, जो आम आदमी पार्टी में जानी थी, वो वोटें जो है किसान खुद ले जाएंगे तो हमें फायदा है, अच्छी बात है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। rajkumar verka, कैबिनेट मंत्री, अ, तीन जो विधायक गए हैं BJP में, उस पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ वरुण गोयल, MH one प्राइम, चंडीगढ़।